सर, पन्नू अमेरिका में बैठकर भारत को धमकियां दे रहा है, आखिर ऐसे तत्वों का इलाज क्या है?
नीरज जी देखिए, जहाँ तक पन्नू का सवाल है, हम लोग अच्छी तरह हम लोग पहले भी इस पर बात किए हैं और 2007 में इसने सिख फॉर सिख फॉर जस्टिस उन्होंने शुरू किया था, Sikh for justice for Khalistan America में इसने शुरू किया था। आज की तारीख में उसको ड्यूअल सिटीजनशिप है अमेरिका की और कनाडा की, वहाँ की सिटीजनशिप लेकर के और वो वहाँ पर प्रैक्टिसिंग एडवोकेट है। लेकिन उसने इस पूरे बीच में अपनी जो गतिविधियां हैं, भारत विरोधी गतिविधियां और पंजाब विरोधी जो सिख विरोधी गतिविधियां जारी कर जारी रखी थी उसने हर तरफ से अपने आप को ये दिखा करके कि विक्टिम है, जबकि सबको पता है कि अभी <clears throat> कोई खालिस्तान के बारे में भारत में नहीं सोचता, न पंजाब में सोचता है ना कहीं जहां पंजाबी ज़्यादा हैं। लेकिन जो ऐसे लोग हैं जो आ, पहले इसको भी आईएसआई से ही सपोर्ट मिला था, तो ये सपोर्ट जो है बेसिकली आईएसआई और बाकी जो भारत विरोधी जो गुट हैं उनकी सपोर्ट से चलता रहा है। और 2020 में इसकी ऐसी एक गतिविधियां थीं, आप चाहे कनिष्का जो एयर क्रैश था भारत के विमान का या आ, बाकी जो गतिविधियां थीं उसको उसकी वजह से इसको टेररिस्ट डिक्लेयर किया भारत ने 2020 में। बेसिकली कि वो भारत की जो सुरक्षा है, संपूर्णता है, संप्रभुता है, उसको चैलेंज कर रहा है। और ये जो टेररिस्ट एक्टिविटीज़ हैं, हिंसात्मक जो गतिविधियां हैं भारत के विरुद्ध और सिखों के विरुद्ध, उसको जो है ये चला रहा है। और वहाँ पर सेल्फ डिटर्मिनेशन की बात कर रहा करता है पंजाब में, जहाँ पर कि कोई नहीं चाहता है। तो ये सब गतिविधियाँ थी जिसकी वजह से इसको इसमें आ, यही नहीं, इसने देखिए इसी साल इसने एक रेफरेंडम भी सिंबॉलिक कराया था कनाडा में पंजाब के लिए। तो जो आदमी आ, और दोबारा इसने जो है एयर इंडिया के लिए थ्रेट थ्रेटन किया था कि उसमें कोई नहीं बैठे, और डर लोगों को आ गया था कि इसने तो उड़ाने की बात कर रहा है एयर इंडिया की। तो ऐसी जो लोग हैं जो लगातार आ, ऐसी गतिविधि कर रहे हैं, और ऑलरेडी टेररिस्ट डिक्लेयर कर रखे हैं, भारत विरोधी गतिविधि में हैं, तो उनको तो कोई सवाल ही नहीं उठता कि भारत उनकी आवाज़ सुने। मैं कहूँगा कोई देश उनकी आवाज़ आवाज़ सुने, बल्कि अगर America को या किसी और को इसमें अगर थोड़ा बहुत शक या शुबहा था तो उसका इन्वेस्टिगेशन कराना चाहिए था, भारत से रिपोर्ट लेनी चाहिए थी। और मुझे पूरी भरोसा है कि भारत ने ज़रूर दिया होगा America को इसके बारे में, इसकी गतिविधियों के बारे में। हाँ, वो अमेरिकन सिटीजन है तो सेंसिटिव America होगा और इसी वजह से America ने जो है ये, आ, ये सारा गतिविधि बाहर ले आया है कि भाई वो जो नाम एक मिस्टर गुप्ता का आ रहा था कि उनके थ्रू जो है आ, ये इसको मारने की साजिश रची गई थी, मारा नहीं गया और कुछ हुआ नहीं, लेकिन साजिश रची गई थी, वो भी आ, बहुत सही बात नहीं है। भारत ने तो बड़ा साफ बोल रखा है कि भाई भारत कभी इसको आ, ऐसी गतिविधियों को जो है मान्यता नहीं देता और नहीं चाहेगा कि ये सब चीज़ें हों। लेकिन आप देखिए अभी नवंबर में 24 नवंबर को पन्नू ने टाइम मैगजीन में इंटरव्यू दिया था और अभी भी वो अपने आप को मान रहा है कि वो सिख गतिविधियों को चालू रखेगा, कि सिखों के साथ अन्याय हो रहा है, जो कि कहीं नहीं है, कोई सिख नहीं कह रहा है यहाँ भारत में कि अन्याय हो रहा है, लेकिन वो ये चीज़ बोल रहा है। और जब आखिरी उससे पूछा जाता है इस चीज़ के बारे में, उसके जान की, की ऊपर खतरे के बारे में, तो कहता है मैं अमेरिकन सिटीजन हूँ, ये तो America ने देखना है। तो आप देखिए कैसे ये डुअल या दोगलापन जिसे कहते हैं उस तरह की बात है ये। तो अब डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस America में उन्होंने कल ही जो है इसके बारे में एक्शन लिया है और भारत को बताया है, भारत ने भी साफ बताया कि वो उसने बड़ी सीरियसली लेता है और पूरा इन्वेस्टिगेशन करेगा इसके बारे में। आ, लेकिन अगर एक अमेरिकन सिटीजन पन्नू अगर आपको अपने आप को कहता है, America कहता है उसका सिटीजन है, वो भारत के अंदरूनी मामलों में इस तरह हस्तक्षेप करे, टेररिस्ट गतिविधियों को अगर वो आगे बढ़ाए, तो ये कहाँ तक सही है? आ, ये America को भी, America को भी सोचना पड़ेगा कि बाकी जगह के टेररिस्ट टेररिस्ट हैं और आ, एक ओपन एक आदमी जो ओपन टेररिज्म की वकालत कर रहा है, हिंसा की वकाल, वकालत कर रहा है, अलगाववाद की वकालत कर रहा है, उसको हम आ, क्या फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन और स्पीच कहेंगे America में? ये भी थोड़ा सोचने की बात है। आ, मुझे लग रहा है कि इस बारे में बातचीत ज़रूर चल रही होगी और आ, आ, मुझे सब मतलब ये हास्यास्पद है। America जानता है कि कुछ इन ग्रुपों से क्या भारत को नुकसान है, 2012 की सीआईए की रिपोर्ट देखिए जो अभी डीक्लासीफाई हुई है, इसी के ऊपर है कि जो ये अलगाववादी गुट हैं आ, कुछ सिख के, ये खालिस्तान के, उनसे जो है आ, क्या खतरा है भारत को। ये पुरानी रिपोर्ट है, डीक्लासीफाई हुई है कुछ चीज़ें निकाल करके 2012 में, आई थिंक मई या उसमें मई के महीने में नेट पर अवेलेबल है। उसमें भी थ्रेट्स पूरे दिए हुए हैं कि क्या क्या हैं। तो अगर ये सारी चीज़ें हैं तो आ, दो ही चीज़ें हो सकती हैं, या तो ऐसे लोगों को अमेरिका अपने यहाँ जो है इनकी गतिविधियों को चेक करे, अगर इस्टेब्लिश होते हैं तो उनके ऊपर कानूनी कार्रवाई की जाए, या वो भारत को दें कि भारत जो है अपने यहाँ इसकी कार्रवाई करे। और जहाँ तक भारत का सवाल है, भारत ने बोला है कि इन वो अगर ये ऐसा कुछ है तो ज़रूर इसमें चेक करेगा, लेकिन आ, पन्नू और इस इनकी ऑर्गेनाइजेशन है या खुद की इसकी जो गतिविधियां हैं वो बिल्कुल मान्य नहीं हैं, किसी को भी नहीं होनी चाहिए कि इस तरह की गतिविधि कहीं भी हो, किसी आ, देश के खिलाफ ऐसी गतिविधि किसी भी देश में कोई करे, ये मान्य नहीं होना चाहिए, चाहे भारत है या अमेरिका है या कोई और देश है।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।